ऐलो गाईज आप सभी को नमस्कार आज का जो प्रोब्लम हम डिस्कस करने वाले हैं वो एक भ्योवर कहीं है जो रियल भ्योवर हैं जो की राज़तान से बिलोंग करते हैं नाम हम डिस-क़ी-लियर नहीं करेंगे उनका लेकिन उनके साथ क्या समस्याहे होती है एक रियल स्टोरी के साथ हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं गाई तो उनको घर से बाहर जाते हैं तो उनको लगता है कि हम कहीं बेहोसना हो जाएं इसके वज़े से क्या होता है कि वो कहीं family, party, function में जहां भी उनको जाने का मौका मिलता है वो बहाना बनाते रहते हैं कि हम उनको नहीं जाना है किसी और चीर का बहाना बनाते हैं मिरा आज तव्यात ह्राब है मेरा पेड़ द्रत कर रहा है मेरा मन घुम रहा है तो नको घ़ंड़다 करने लगता है कहीं हम बेहुत हो हो साले होते हैं तो क्या होता है मन के अंदर और जैसे ही बाहर निकलता है तो वह क्या क्या है पहले तो आज से डाने से कि आज आदमी क साथ मिलेके जाते हैं जिनके कारन से क्या होता है क्या कुछ भी हो जाएगा हमको हम को घर घर तक पहुंचा देगे तो उनने से ढाद कि आपके साथ क्यों होता है तो कि एक बार से हम किー सब्सक्राइब ऐसे भुटन टार्व उन्हें होने लगा है कि घर में ही पड़े हुए है बहुत लोग तो जो हैं कि एक लोग का ऐसा भी समस्ज़ा था वो अपना जॉब चोड़ दिये थे जहां से घर का इंकम आता था घर चलता था वह बैचारा जॉब छोड़ दिये था ऐसा जो है आता है ही घर में इराना पसंद करने लगे घर सवर कंने तक उन को यह थो श्यालिंठ को वो सच मनने, जिनके कारण से क्या कि वann उन क्या है दोस्तों कि वह जनरलाइज कर लिए अपने ठाउट को जो है कि बहुशी बहुशने हो जाएंगे इसके वेसे जो उनको एक बार विचार आया कि उनको विचार प्रेशांद करने लगा उनसे बात कि क्या अभी जो है कि इधर हुआ आपको एक दिन बहुश हुए बोला हो होते नहीं है शुल देखिए समझीए आंसर समस्सी समझेए गां यह जो घर से बाहर न्कलने वह आप भी अपना बिची सकते हैं वह बेर होतेrok्याने के ृट कि डर से रातें रहते हलущें दर्ते रहते हैं गाईज है तो प्राव्लम क्या है प्राव्लम है वेहुस होना प्राव्लम नहीं नहीं average व इमेजनेशन को ही क्या करते हैं क्या करते हैं धाल मानने लगते हैं लिए है कि हम मार्केट जा रहे हैं कपड़ा खरीदने के लिए अब कपड़ा व्ला दुकान पर हम बहुंस हो जाएंगे कपड़ा व्लाग कि हमको कैसे यहां पहुंचाएंगे आप माइड बूक क्या करते हैं तुरत जो हैं कि अपना घर भागते हैं टाउट प्रेशान करें लगत वह मान कारण से वह वह घर भाग जाता है कंपरसन में देखिए क्या कररे हैं। वह बाढ़ भाग रहे हैं। इसके वह सिस्ट का भी भी मारी गिए ओक trusted-क्रे अगर आइक भी मारी से बाहर निकलना से था इसी वीडियो आपताए आप उस्यों की हैं कि निकलने के लिए क्या करना है यह जो इमेजनेशन है सिर्फ यह मानना है कि माइंड में इमेजनेशन आ रहे हैं घर से बाहर निकलने वक्ति हो सकता है किसी को accident होने का विचार आता हो हुआ नहीं है बस होने का डर लग रहा होता है बस यह समझे किसी को जो है कि लग रहा होता है कहीं जाएंगे तो लोग कुछ नहीं बोल दे तो इस तरह का हो सकता है तो इस case में क्या करना होगा कि आप जैसे ही घर से बाहर नि सकते यह OCD का विचार है एक नाम दे सकते हैं यह OCD का विचार है ठीक है जब आप जो है ना बैकर प्रेसान कर रहा था ठीक है जब dona अपना जाएब भूए तो यह स्को हलके फलके लेना चालो की यह तो OCD का विचार है हमें बीमारी हुआ यह जिनके कारण से हो रहा है और इस Imagine को जो है कि जो आपको क्या होता है आपका confidence भी जो है ना कम हो जाता है और कोई भी काम करते हैं तो उस काम में मन नहीं लगता है क्यूंकि आपका यही विचार में आपका दिन बर जो हैं time ले लेता है घंटो ब raining विजाताएगा इसलिए क्या होता है कि आपका self confidence अपने ऊपर से confidence भी कम हो जाता है तो confidence कैसे बढ़ेगा जब आपको यह डर दिखाएगा ता आप इसको फेक डर मानेंगे जूठा डर मानेंगे यह OCD का विचार रहा है यह बोलेंगे लिख लिख करकर कॉपी बताएंगे कि यह जो मेरा विचार आ रहा है यह OCD का विचार अपने ठाउट को ठीक है गाईज पहला चीज करने से तो होने वाला नहीं है दूसरा काम क्या करना होगा जो निगेटिव फिलिंग आ रहा है जो कि आप जो घर भाग जाते हैं तो घर मत भागिए आप जाईए पार्टी फंक्शन में जहां भी होता है उस विचार को समझिए कि मतलब यह OCD का विचार है जोठा विचार है तो आपको क्या करना है कि घर भाग के नहीं आना है वहां पर जोएंसे कड्यान को फेज करना है दर के साथ दोस Benjamin के साथ लेते हैं आप तो अप इस साथ ना को जाएगा कुछ दिखा रहा कि नुकसान हो जाएगा बुरा हो जाएगा एक्सिडेंट हो जाएगा ठीक है देख लेंगे इस तरह से बोलिए चौड़ा हो करके बोली के हाँ देख लेंगे अपने अंदर सक्विए जूठा विचार है यह जूठा है आपको जूठा डर दिखा दिखा के प्रेसान कर रहा है है तो आपको क्या करना है इसके साथ sad करना kinté़ दोश्ती जितना डर के साथ करेंगे उतना दिर्दरु आपका CONFIDENCE भरने लगेगा यह भागना चा रहा है यह तक भूस दोटाने करना अब करेंगे तक बीमारी से बाहर नहीं निकल सकते हैं गाई बिमारी के लिए आपको क्या करना ठीक करने के लिए आपको घर से बाहर जाएंगे तो वहां पर जो anxiety डर घबराट होगा वह थोड़ा दिर के लिए होगा फिर रहेंगे कुछ हुआ है नहीं अमको फिर जो है कि आप relax फिल करेंगे अरे फिर जाएंगे दुसरा दिन फिर ये एक दिन समझने से नहीं ओगा ये सके लिए बार बार practice चाहिए जब प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आप नहीं सीखेंगे नहीं आपका माइंड सीखेगा पहले ब्रेंड को आपको सिखाना पड़ेगा आपको माइंड को सिखाना पड़ेगा तब फिर ब्रेंड जब सीख जाएगी तब जो है कि आपका कंट्रोल खतम फिर ब्रेंड अपने आप manage करेंगे guys counseling के दुरुन क्या सिखाते हैं यहीं की तो हम सिखाते हैं कि आपका mind आपका brain अपने आप उस डर को manage करने लगे अपने आप जो है कि सारा चीज करने लेगे आप महिलाएं अगर हैं तो रोटी बनाते होंगे तो महल लेजिए रोटी बनाने example आप जो है कि पहले mind से जो सिखाते हैं कि हाथ को practice करवाते हैं कि रोटी बनाना इसे गोल गोल बनाना है एक दिन के बाद जब आपका brain आपका mind आपका हाथ सीख लेता है तो आप कोई और भी काम कर रहे हैं तो कुछ और भी सोच रहे होते हैं कि रोटी अपनी आप गोल हो जाता है कैसे हो जाता है पहले आप ने कुछ दिनों मैनत करके उसको शिखा दिया है तो वो अपने आप रोटी बन जा राहा है तो इसी लिए होता है कि अपने brain को अपने mind को सिखाना पड़ता है पहले तो आप जब पहले इस डर को जो है कि जो डर है इसको जो है कि ना डर डर के आप फेस करके आप सीख लेंगे शिखा देंगे brain को तो आपका brain जो है कि फिर manage अपने आप करने लगा इस सब चीज को तो guys आपको समझ में आया को कि घर से बा बाहर निकलना चाहते है जल्दी बाहर निकलना चाहते है तो कोई counselor का में लिजिए या हमसे लिजिए कोई और परसन से लिजिए उससे जो है कि मदद लिजिए counseling fee जमा कीजिए फिर आपको उसके बाद आपका जो है कि आप उनसे जो है कि आपको बताएंगे habit का practice जल्दी बाहर निकल जाएंगे थैंक यू गाइज विस्टी वैल्ट वी हैपी